नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम प्रीवियस प्रश्नों की जो हमारी सीरीज है टॉप जीके एमसीक्यू सीरीज, इस सीरीज की 148वीं क्लास यहां पे कवर करेंगे। इस सीरीज की पिछली क्लासेस आप प्लेलिस्ट के माध्यम से देख सकते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित स्थानों में से कहां पर शोम्पेन जनजाति पाई जाती है? तो देखिए, जनजातियों को लेकर के कौन सी जनजाति किस क्षेत्र में पाई जाती है, कहां निवास करती है, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। जब हमने भूगोल की सीरीज में भारत के द्वीपों के बारे में बात करी थी, उसमें हमने अंडमान निकोबार द्वीप समूह के बारे में बात करी और वहां पर रहने वाली कुछ जनजातियों के बारे में देखा। उनमें से एक जनजाति है आपकी ओजेस जनजाति। कहां निवास करती है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर। इसके अलावा एक है आपकी सेंटिनलीज जनजाति, ये भी कहां निवास करती है? अंडमान निकोबार पर। सबसे प्रसिद्ध जो पूछी जाती है वो है जारवा जनजाति, ये भी यहीं पर है और इन्हीं के साथ निवास करती है आपकी शोम्पेन जनजाति। तो कहां हो जाएगा आंसर? निकोबार द्वीप समूह, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। इन चार जनजातियों को आपने याद करना है, जारवा, ओजेस, शोम्पेन, सेंटिनलीज। कहां निवास करते हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। नेक्स्ट है हमारा, पश्चिमी घाट पर पाई जाने वाली वनस्पति का प्रकार क्या है? देखिए, प्रायद्वीपीय भारत के बारे में हमने कई बार बात करी है। इधर का जो आपका समुद्री तट वाला इलाका है, इधर आपका पड़ता है पश्चिमी घाट, और पश्चिमी घाट के इधर से ही भारत में मानसून एंटर करता है और पश्चिमी घाट के यहां पर पहाड़ियों से टकराकर इस क्षेत्र में ज्यादा बारिश करता है और ज्यादा बारिश की वजह से यहां पर हमें कौन से वन देखने को मिलते हैं? सदा हरित वन या सदाबहार वन हमें यहां पर देखने को मिलते हैं। तो ऐसा क्वेश्चन बना है कि पश्चिमी घाट में सबसे ज्यादा किस प्रकार के वन हैं या सदाबहार वन किस क्षेत्र में ज्यादा पाए जाते हैं। सदाबहार वन उस क्षेत्र में ज्यादा पाए जाएंगे जहां पर बारिश ज्यादा होती है, जैसे पश्चिमी तट का ये वाला इलाका, तमिलनाडु तट का जो तटीय इलाका है जहां पर शीतकालीन वर्षा ज्यादा होती है, और नॉर्थ ईस्ट का इलाका, वहां पर आपको ज्यादा सदाबहार वन देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है, निम्न में से किस एक शासक ने पाटलिपुत्र नगर की स्थापना करी और इसे अपनी राजधानी बनाया? तो पाटलिपुत्र नगर की स्थापना, जिसे हम आज पटना कहते हैं, इसका जो संस्थापक था वो उदयन था और उदयन के द्वारा ही इसे अपनी राजधानी बनाया गया था। ठीक है, उदयन किस वंश का शासक था? अगर आपसे ये क्वेश्चन बन जाए, जो उदयन था ये हर्यक वंश का शासक था।
इस वंश का संस्थापक किसको माना जाता है? इस वंश का जो संस्थापक था वो बिंबिसार को माना जाता है। इसी बिंबिसार के पुत्र का नाम था अजातशत्रु और इसी अजातशत्रु के पुत्र का नाम था उदयन। एक और चीज, जो ये हर्यक वंश के शुरुआती तीन राजा हैं, इनके धर्म को लेकर आपसे क्वेश्चन आता है कि बिंबिसार किस धर्म का अनुयायी था, तो ये आपके बौद्ध धर्म का अनुयायी था। ठीक है, जो अजातशत्रु है यह शुरुआत में जैन धर्म का अनुयायी था, बाद में बौद्ध धर्म का अनुयायी बनता है और इसी के काल में पहली बौद्ध संगति होती है। जबकि जो उदयन था ये जैन धर्म का अनुयायी था। तो ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा, चोल साम्राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही नहीं है? तो चार कथन दिए हैं, चार चोल राजाओं के नाम दिए हैं। चलिए देखते हैं कौन सा वाला गलत है। चोल साम्राज्य की स्थापना विजयालय ने करी थी, पहला वाला पॉइंट आपका सही है। जो चोल साम्राज्य था इसका जो संस्थापक था वो विजयालय को माना जाता है। लगभग साढ़े आठ सौ ईस्वी में, 850 ईस्वी में इसके द्वारा चोल साम्राज्य की स्थापना करी गई। एक क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि चोल शासक शुरुआत में किसके सामंत थे, किसके अधीन होते थे, तो ये आपके शुरुआत में पल्लवों के सामंत थे। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट दिया है, मालदीव द्वीप समूह की विजय आदित्य प्रथम ने करी थी। सेकंड वाला स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। देखिए, आदित्य प्रथम को लेकर केवल एक सवाल आता है, बस उसको याद कर लीजिए। चोल वंश का संस्थापक विजयालय था, लेकिन ये एक स्वतंत्र शासक नहीं था। चोल शासन को पूर्णतः स्वतंत्र शासन के रूप में किसने स्थापित किया? वो आदित्य प्रथम ने किया। इसके अलावा कोई दूसरा क्वेश्चन इसको लेकर नहीं बनता। ठीक है, मालदीव द्वीप समूह की विजय की बात करें, ये करी थी चोल शासक राजराज प्रथम ने। ऑप्शन बी आपका गलत हो जाएगा। जो राजराज प्रथम था उसने चोल शक्ति का पुनः जीर्णोद्धार किया, अपनी नौसेना को मजबूत किया। राजराज प्रथम के काल को चोल काल का महानतम काल कहा जाता है। श्रीलंका के शासक को उसने हराया और अपनी नौसेना के दम पर मालदीव पर भी उसने विजय प्राप्त करी। तो यह विजय किसने प्राप्त करी थी? राजराज प्रथम ने करी थी, ना कि आदित्य प्रथम ने। तीसरा, चीन में दूत मंडल भेजा, ये किसने भेजा? राजराज प्रथम ने। ये आपका सही हो जाएगा। राजराज प्रथम पहला चोल शासक था जिसने भूमि की पैमाइश करवाई और पैमाइश के आधार पर टैक्स का निर्धारण किया। ऐसा करने वाला भी ये पहला शासक था। गंगे कोंड चोल की उपाधि राजेंद्र प्रथम ने धारण करी, ये वाला बिंदु भी आपका सही है। देखिए, जो राजेंद्र प्रथम था यह बंगाल तक पहुंच गया था, गंगा को पार करा इसने और जो महिपाल था, पाल नरेश था, उसको इसने पराजित कर दिया। महिपाल को पराजित करने के बाद इसने एक नगर बसाया गंगे कोंड चोलपुरम और गंगे कोंड चोल की उपाधि धारण करी। तो गंगा नदी को पार करने वाला चोल शासक भी कौन है? राजेंद्र प्रथम है।
राजेंद्र प्रथम को लेकर एक क्वेश्चन और याद करना, चोल साम्राज्य का सबसे ज्यादा विस्तार किसके शासनकाल में हुआ? इसी के शासनकाल में हुआ, ठीक है। और जैसा मैंने आपको कहा, इसने महिपाल जो कि एक पाल नरेश था उसे पराजित किया था। आप जानते हैं जो पाल शासक होते थे ये बंगाल की साइड शासन करते थे। क्वेश्चन आता है किस चोल शासक ने पाल शासक को पराजित किया? वो भी राजेंद्र प्रथम था। तो हमने चारों राजाओं को लेकर क्या-क्या बातें हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, उनको कवर किया और सेकंड वाला गलत है, इसका सही आंसर क्या है उसको देखा और आदित्य प्रथम से क्या पॉइंट है उसको देखा। नेक्स्ट है, निम्न कथन और कारण में से सही कथन का चयन करें। तो एक आपको कथन दिया है, एक कारण दिया है, चलिए देखते हैं। इल्तुतमिश दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक था। तो कथन तो आपका बिल्कुल सही है, दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा करी जाती है, लेकिन वास्तविक संस्थापक वो इल्तुतमिश को माना जाता है। तो पहला बिंदु आपका सही है। दूसरा, शासक बनने से पहले इल्तुतमिश लाहौर का सूबेदार था, ये गलत हो जाएगा। शासक बनने से पहले इल्तुतमिश बदायूं का सूबेदार था, ना कि लाहौर का। जो कारण है आपका वो गलत दिया है, तो कथन सही है और कारण गलत है, ठीक है। राजधानी उस समय लाहौर थी जब ये शासक बना और दिल्ली सल्तनत की राजधानी लाहौर से दिल्ली लाकर शासन करने वाला ये पहला राजा था। लेकिन राजा बनने से पहले ये बदायूं का सूबेदार था, ना कि लाहौर का सूबेदार था। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। निम्न में से किस वेद में यज्ञों के नियम और विधि विधानों का संकलन मिलता है? तो यज्ञ करने के नियम और उसके जो विधि विधान है, तौर तरीके हैं, इसकी जानकारी हमें किस वेद से मिलती है? ये मिलती है हमें यजुर्वेद से। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। यज्ञों के नियम विधि विधान इसमें हमें देखने को मिलते हैं। बलिदान विधि, जो बलिदान करने की विधि है वो भी हमें इसमें देखने को मिलती है। एक और क्वेश्चन यजुर्वेद को लेकर पूछा जाता है कि कौन सा वेद है, चार ही वेद हमारे पास हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। इन चारों में कौन सा वेद है जो गद्य और पद दोनों में लिखा गया है? अधिकांश वेद आपके पद में लिखे गए हैं। गद्य और पद दोनों में कौन लिखा गया है? वो यजुर्वेद है। यजुर्वेद का जो पाठक करता होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे अर्धवयु कहा जाता है। यह भी पूछा जाता है। नेक्स्ट है, किस संधि के पश्चात पेशवा मराठा संगठन के वास्तविक प्रधान बन गए थे? तो देखिए, पेशवा पद मराठा साम्राज्य में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता था, प्रधानमंत्री होता था राजा के बाद, यही दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट पद था। लेकिन एक संधि होती है और इस संधि के बाद मराठा संगठन का जो वास्तविक प्रधान बन गया वो पेशवा का पद बन गया और इस संधि का नाम था संगौला की संधि। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। देखिए, संगौला की संधि होती है 1750 के दौरान यह संधि होती है।
सत्रह सौ उनचास में जो साहू महाराज थे, मराठा संगठन के जो शासक थे, उनकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद एक संधि करी जाती है पेशवा और राजा के बीच में, संगोला की संधि, और इसके बाद पेशवा का जो पद था वो सर्वशक्तिशाली हो जाता है, सारे जो अधिकार थे वो इसमें आ जाते हैं। ठीक है, यानी वास्तविक प्रमुख यही बन जाता है पेशवा का पद। कब होती है यह संधि? 1750 में। निम्न में से किस एक आयोग की सिफारिश पर ब्रिटिश सरकार ने अकाल कोष स्थापित करने का प्रयास किया था? तो इनमें से कौन से अकाल आयोग की सिफारिश पर, इनमें से किस आयोग की सिफारिश पर ब्रिटिश सरकार ने एक अकाल कोष बनाया और उसकी सिफारिश पर एक अकाल संहिता का निर्माण करवाया? देखिए, अकाल संहिता अंग्रेजों के द्वारा अठारह सौ तिरासी में तैयार करी गई और अठारह सौ तिरासी में किसकी सिफारिश पर? स्ट्रेची आयोग की सिफारिश पर। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। स्ट्रेची आयोग एक अकाल आयोग था, इसका गठन अठारह सौ अस्सी में किया गया। इसी की सिफारिशों पर अठारह सौ तिरासी में अकाल संहिता बनी और इसी की सिफारिश पर अकाल कोष का गठन किया गया। Option D. इनके वर्षों को भी याद करना, जो ये आपके चारों आयोग हैं, एग्जाम में इनका क्रम लगाने को आता है कि कौन सा आयोग पहले बना, कौन सा बाद में बना। तो पहले स्मिथ आयोग, फिर कैंपबेल आयोग, फिर स्ट्रेची, फिर लॉयल आयोग। नेक्स्ट है, वर्ष 1928 में लाए गए पब्लिक सेफ्टी बिल का उद्देश्य क्या था? 1928 में एक इंपॉर्टेंट बिल लाया जाता है अंग्रेजों के द्वारा, पब्लिक सेफ्टी बिल, और इस बिल का जो उद्देश्य था मजदूरों, किसानों और अन्य श्रमजीवी वर्ग में बढ़ रहे साम्यवादी प्रभाव को समाप्त करना। जो कम्युनिस्ट विचारधारा थी किसानों में, मजदूरों में और जो बाकी के श्रमजीवी लोग थे उनमें काफी ज्यादा बढ़ रही थी, उसी को कंट्रोल करने के लिए अंग्रेजों के द्वारा इस विधेयक को लाया गया था। और इसी विधेयक के विरोध में भगत सिंह और जो उनके साथी थे बटुकेश्वर दत्त, उन्होंने केंद्रीय असेंबली में बम फेंका था 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। तो किससे संबंधित है पब्लिक सेफ्टी बिल? आपके कम्युनिस्ट जो विचारधारा थी, साम्यवादी जो विचारधारा थी, उसके प्रभाव को रोकने के लिए संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो चलिए देखते हैं। एक तरफ भारत में सबसे पहले स्थापित उद्योग हैं और किस जगह पर स्थापित हुए उनकी लोकेशन दी गई है। चलिए देखते हैं। लौह इस्पात, तो देखिए भारत में जो पहला लौह इस्पात उद्योग था इसकी स्थापना 1874 में होती है और इसकी स्थापना पश्चिम बंगाल में आसनसोल के कुल्टी नामक जगह पर होती है। तो यहां पर लोकेशन का नाम दिया है, आपने राज्य का नाम भी याद करना है, पश्चिम बंगाल के आसनसोल में। ऑप्शन पहला वाला तो आपका सही है। दूसरा है सूती वस्त्र उद्योग।
भारत में सूती वस्त्र उद्योग सबसे पहले 1818 में लगाने का प्रयास किया गया था और यह प्रयास कलकत्ता के फोर्ट ग्लोस्टर में किया गया था। सेकंड वाला भी सही है। हालांकि यह सफल नहीं रहती है और पहली सफल सूती वस्त्र मिल जो लगती है वो बॉम्बे में लगती है, 1853 के अंदर लगती है। ठीक है, ऊनी वस्त्र की बात करें, भारत में पहला ऊनी वस्त्र का जो उद्योग लगा वो 1876 में लगा था, कानपुर में लगा था, ये भी आपका सही है। कागज उद्योग की बात करें तो भारत में पहली पेपर मिल, इसकी शुरुआत 1832 में होती है और ये कलकत्ता में लगा था, ना कि बंबई होगा। तो ऑप्शन डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। इसकी जगह पर क्या होगा? कलकत्ता होगा। ठीक है, क्वेश्चन आते हैं, भारत में पहला सूती वस्त्र उद्योग कब कहां लगा, लौह इस्पात उद्योग कब कहां लगा, कागज उद्योग कब कहां लगा। ठीक है, नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ विधि कानून दिए हैं, दूसरी तरफ उस समय कौन गवर्नर जनरल है उनके नाम दिए हैं। पहला है नवजात कन्या हत्या कानून किसके समय में आया था? देखिए नवजात कन्या हत्या कानून जो था दो वर्षों में आया, एक आया सत्रह सौ पचानवे और उसके बाद 1804 में यह कानून आया था। तो जब पहली बार आया उस समय गवर्नर जनरल कौन था? जॉन शोर था। ऑप्शन पहले का पहला सही आंसर हो जाएगा। दूसरा है नेटिव मैरिज एक्ट, ये किसके शासनकाल में आया था? नॉर्थ ब्रुक के काल में आया था 1872 के आसपास। दास प्रथा निषेध किसके द्वारा करी गई? एलन ब्रो के द्वारा करी गई। और शारदा एक्ट इरविन के काल में आया था। तो सही आपके यहां पर सुमेलित हैं, एक दो तीन चार, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। वैदिक काल में अमाजू शब्द प्रयुक्त होता था। तो वैदिक काल में जो अमाजू शब्द है यह अविवाहित रहने वाली स्त्रियों के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, निम्न में से किस एक अभिलेख से पता चलता है कि लुम्बिनी यात्रा के दौरान अशोक ने वहां भूमि कर की दर को घटा दिया था? देखिए लुम्बिनी की बात करें, लुम्बिनी महात्मा बुद्ध का जन्म स्थल है। अशोक के द्वारा जब धार्मिक यात्राएं करी गई तो अशोक ने लुम्बिनी की यात्रा भी करी और लुम्बिनी यात्रा के दौरान जो वहां का भूमि कर था उस समय एक बटा छह भूमि कर लिया जाता था। कहा जाता है कि अशोक ने कुछ स्रोतों में है कि भूमि कर को माफ कर दिया, कुछ स्रोतों में है कि एक बटा छह की दर को उसने घटाकर एक बटा आठ की दर यहां पर कर दिया। यानी कुल मिलाकर सिर्फ इतना है कि भूमि दर में कुछ उसने छूट यहां पर दी और यह बात कही गई है रुमनी दई अभिलेख में। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। इसी क्वेश्चन को लेकर एक क्वेश्चन और बनता है कि अशोक के किस अभिलेख से यह स्पष्ट होता है कि महात्मा बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। तो यह भी इसी अभिलेख से स्पष्ट होता है। इसमें लिखा गया है कि महात्मा बुद्ध का जन्म स्थली होने के कारण यहां पर छूट प्रदान करी जाती है। एक बटा छह पहले लिया जाता था, अब एक बटा आठ लिया जाएगा। इस चीज को याद करना है। ठीक है, नेक्स्ट है, विवाह, विवाह विच्छेद, गोद लेना संविधान की सातवीं सूची में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत सम्मिलित किया गया है? देखिए, जो संविधान की सातवीं अनुसूची है, सातवीं अनुसूची में शक्तियों का विभाजन किया गया है और इसमें तीन सूचियां हैं, केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इसमें जो समवर्ती सूची है उसमें ये तीनों विषयों को शामिल किया गया है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो विवाह से संबंधित, विवाह विच्छेद से संबंधित, गोद लेने से संबंधित कोई कानून अगर बनाना है तो यह अधिकार केंद्र को भी है और राज्यों को भी है, और अगर दोनों बना देंगे तो केंद्र का कानून यानी जो संसद का कानून है वो ज्यादा माना जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जलोढ़ मैदान का उदाहरण नहीं है? तो इनमें से कौन सा है जो जलोढ़ मैदान का उदाहरण नहीं है? देखिए, जलोढ़ मिट्टी के मैदान क्या होते हैं? ऐसे मैदान जो नदियों के द्वारा जो मिट्टी लाई जाती है उनकी वजह से निर्मित होते हैं। जैसे भारत में गंगा ब्रह्मपुत्र का जो मैदान है जलोढ़ मिट्टी का मैदान है, जो नील नदी का मैदान है जलोढ़ मृदा का मैदान है, मिसिसिपी का मैदान भी जलोढ़ मिट्टी का मैदान है, एक जलोढ़ मैदान का उदाहरण है। लेकिन जो उत्तरी चीन का मैदान है ये जलोढ़ मैदान नहीं है, यह एक आपका लोयस मैदान है। लोयस मैदान क्या होते हैं? ऐसे मैदान हवा के द्वारा कुछ जो तत्व उड़ाकर लाए जाते हैं, बालू, रेत आदि, उनके जमा होने से ऐसे मैदानों का निर्माण होता है, उनको कहा जाता है लोयस मैदान। यानी जहां पर कुछ कण जो हैं वो नदियों के द्वारा लाए जा रहे हैं, जैसे रेत, बालू, मिट्टी, उससे जो मैदान बनेगा उसको कहा गया जलोढ़ मैदान। जो पवन के द्वारा लाए जाते हैं उसके द्वारा जो निर्मित होते हैं उनको लोयस मैदान कहते हैं। और लोयस मैदान का सबसे फेमस उदाहरण है चाइना का उत्तरी चीन का मैदान। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। एक तरफ आपको वायुमंडल की विभिन्न परतों के बारे में दिया गया है, उनके नाम दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनमें होने वाली घटनाओं की जानकारी है। क्षोभ मंडल में क्या होता है? देखिए, क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत है और सारी मौसमी घटनाएं इसी परत में होती हैं। तो पहले का आंसर क्या हो जाएगा? एक हो जाएगा। दूसरा है समताप मंडल। समताप मंडल, इसमें कोई भी मौसमी घटना नहीं होती है। सारे जो विमान हमारे होते हैं, विमान जो उड़ते हैं वो इसी समताप मंडल में उड़ते हैं और यहाँ पर तापमान लगभग एक समान होता है और यहाँ पर ओजोन परत भी पाई जाती है। यानी दूसरे का आंसर हो जाएगा तीन। मध्य मंडल की बात करें, मध्य मंडल में आपका तापमान में एकाएक गिरावट देखने को मिलती है, यानी नंबर सी का हो जाएगा दो। जो मध्य मंडल है समताप मंडल के ऊपर पाया जाता है और इसमें जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती है टेम्परेचर लगातार नीचे गिरता रहता है। ठीक है, इसके बाद आपका तापमंडल आता है, वहां पर ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ टेम्परेचर फिर बढ़ने लगता है। और सबसे ऊपर है आयन मंडल, जहां पर रेडियो तरंगों का परावर्तन होता है, यानी चार आंसर होगा। एक तीन दो चार इसका सही विकल्प है, एक तीन दो चार, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा।
जापान के निम्नलिखित द्वीपों का उनके क्षेत्रफल के अनुसार आरोही क्रम कौन सा है? देखिए, जापान चार मुख्य द्वीपों से मिलकर बना हुआ है। जापान के अगर पूछेगा आपको कितने प्रमुख द्वीप हैं, आप कहेंगे केवल चार द्वीप हैं। होन्शु, होकाइडो, क्यूशो और शिकोकू इसके चार द्वीप हैं। इनको आपने आरोही क्रम में लगाना है, यानी छोटे से बड़े की ओर लगाना है। अगर आप जापान के चारों द्वीपों को देखेंगे तो इनमें सबसे बड़ा जो द्वीप है आपका वो होन्शु द्वीप हो जाएगा। होन्शु द्वीप के बाद जो दूसरा सबसे बड़ा द्वीप है वो आपका होकाइडो द्वीप है। उसके बाद आपका सबसे बड़ा हो जाएगा क्यूशो और फिर हो जाएगा शिकोकू। यानी होन्शु सबसे बड़ा है, उसके बाद होकाइडो है, फिर आपका क्यूशो है और फिर शिकोकू है। मैप के माध्यम से आप देख सकते हैं कई बार उत्तर से दक्षिण की ओर लगाने को भी आ जाता है, ठीक है। तो आपको छोटे से बड़े की ओर बताना है, तो सबसे छोटा शिकोकू है, उसके बाद क्यूशो, होकाइडो और होन्शु। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। जो जापान की कैपिटल है टोक्यो, वो इसी होन्शु द्वीप पर है, जो सबसे बड़ा द्वीप आपको दिख रहा है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट है, मकर रेखा नहीं गुजरती है। देखिए, जो मकर रेखा है यह टोटल 10 देशों से होकर गुजरती है। तो 10 देशों के नाम आपको पता होने चाहिए कि किस किस देश से होकर मकर रेखा गुजर रही है। मकर रेखा आपके ब्राजील से होकर गुजरती है, चिली से होकर गुजरती है, अर्जेंटीना से होकर ये आपके गुजरती है। इसके अलावा Namibia, Botswana, South Africa, Mozambique, Madagascar और ऑस्ट्रेलिया, ये 10 देश हैं जहां से होकर मकर रेखा गुजरती है। बोलिविया इसमें शामिल नहीं है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अफ्रीका में कौन-कौन है? Namibia, Botswana, South Africa, Mozambique और मेडागास्कर। साउथ अफ्री-, अमेरिका में कौन-कौन है? अर्जेंटीना, ब्राजील, चिली और पैराग्वे, और उसके बाद आपका ऑस्ट्रेलिया आता है, ठीक है। नेक्स्ट है, दीपावली घोषणा पत्र के संबंध में असत्य कथन कौन सा है? तो चलिए देखते हैं इसके बारे में कौन सा कथन गलत है। देखिए, पहले इसको जान लेते हैं ये आया कब था। दीपावली घोषणा पत्र जो था 31 अक्टूबर 1929 को भारत के वाइसरॉय के द्वारा जारी किया गया। अब 29 चल रहा है, उस समय भारत का वाइसरॉय कौन है? लॉर्ड इरविन है। तो यह इरविन के द्वारा जारी किया गया, यह आपका बिल्कुल सही है, पहला वाला कथन सही है। दिवाली से 3 दिन पहले इसको लागू किया गया था या जारी किया गया था, इसीलिए इसे दीपावली घोषणा पत्र या दिवाली घोषणा कहा जाता है। दूसरा, इसका संबंध भारतीय त्योहारों के आयोजनों को कर मुक्त करना था, यह आपका गलत हो जाएगा। जो यह दिवाली घोषणा थी या दिवाली घोषणा पत्र था, इसमें सिर्फ यह बात कही गई थी कि जो अंग्रेजी सरकार है वो भारत में एक उत्तरदायी सरकार की स्थापना करेगी, इस बारे में बात कही गई थी, क्योंकि उसी समय नेहरू रिपोर्ट आई रही थी, लगातार भारत में डोमिनेंट स्टेट की मांग की जा रही थी। उसी मांग को ध्यान में रखते हुए घोषणा करी गई कि हम भारत में एक उत्तरदायी सरकार को देंगे और यहाँ पर भारतीयों का शासन बनाएंगे, लेकिन इसमें कोई डेट नहीं बताई गई थी। तो ये था आपका दीपावली घोषणा पत्र, इरविन के द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में इकतीस अक्टूबर को इसे जारी किया गया था। ठीक है, तो यहां पर आपको असत्य कथन पूछा है, तो असत्य आपका सेकंड वाला है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सतलज नदी किस दर्रे के सहारे भारत में प्रवेश करती है? तो सतलज नदी की बात करें, सतलज नदी आपके सिंधु नदी तंत्र का एक हिस्सा है और यह भारत में शिपकिला दर्रे से होकर एंटर करती है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। सतलज नदी आती कहां से है? मानसरोवर के नजदीक जो राकस ताल है तिब्बत में, वहां से आती है सतलज नदी। शिपकिला दर्रे से होकर यह हिमाचल प्रदेश में एंटर कर देती है। सतलज नदी की जो टोटल लंबाई है वो 1450 किलोमीटर है, जिसमें से लगभग 1050 किलोमीटर ये भारत में बहती है। भारत में ये हिमाचल और पंजाब में बहती है। ठीक है, तो किस दर्रे से आती है? शिपकिला दर्रे से हिमाचल में एंटर करती है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जीके के 20 इंपॉर्टेंट MCQs को यहाँ पर कवर किया। जैसा मैं आपसे हर बार कहता हूं, ये क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, अलग-अलग परीक्षाओं में आपसे पूछे गए हैं। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कई बार रिपीट हुए हैं, हम इनको एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ यहाँ पर कवर करते हुए चलते हैं, जिससे आपके क्वेश्चन भी क्लियर हो जाएं, रिवीजन भी आपका हो जाए और एमसीक्यू के माध्यम से आपकी प्रैक्टिस भी हो जाए। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.